रितिक रोशन की आखिरी उम्मीद भी टूट चुकी है। रितिक रोशन जो सुजैन से अलग तो काफी समय पहले ही हो गए थे, लेकिन उसके बावजूद ऋतिक एज अ फादर और as a good friend Sussanne के सपोर्ट में हमेशा रहे। हाल ही में रितिक रोशन ने सुजैन के पिता की बर्थडे पार्टी भी अटेंड की थी, लेकिन वहीं अगर बात करें सुजैन की तो सुजैन अपनी लव लाइफ में आगे मूव ऑन हो चुकी है और उनकी लाइफ काफ़ी अच्छी चल रही है। सुजैन को बेहद प्यार करने वाला शख्स मिल गया है अर्सलान गौनी के रूप में। सुजैन का नाम लंबे समय से अर्सलान के साथ जुड़ रहा है और कई पिक्चर्स में इन्हें साथ में देखा गया है। दोनों ने बर्थडे का केक साथ में काटा था और गोवा हॉलीडे पर भी दोनों साथ गए थे। हाल ही में जब सुजैन को कोविड हुआ तो अर्सलान ने कहा तुम जल्द ही ठीक होगी और साथ में हार्ट के और किसेस के इमोजीज भी दिए, जो अपने आप में कंफर्म करता है कि इन दोनों के बीच प्यार गहरा है। इसी बीच अर्सलान को जब एक इंटरव्यू के दौरान पर्सनल लाइफ को लेकर सवाल किए तो उन्होंने कहा, वैसे मैं अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में ज़्यादा बात नहीं करता हूँ। मुझे मेरे फ्रेंड्स बताते हैं कि मेरे बारे में क्या अफवाहें चल रही है, मुझे वो आर्टिकल्स के लिंक्स भी भेजते हैं, लेकिन मैं इन पर ज़्यादा रिएक्ट नहीं करता हूँ। जब तक दो लोग खुश हैं तब तक क्या प्रॉब्लम है। तो अर्सलान ने कहीं ना कहीं बातों बातों में कंफर्म कर दिया है कि सुजैन और अर्सलान एक दूसरे के साथ रिश्ते में रहते हुए बेहद खुश है। जहां तक बात है सुजैन के कोविड पॉजिटिव आने की पोस्ट पर उनके reaction की, तो उस पर भी डिप्लोमेटिक जवाब देते नजर आए अर्सलान। अर्सलान ने कहा कि अगर कोई कोविड पॉजिटिव आया है तो उसे मैं ढेर सारा प्यार ही दूंगा ना। तो कुछ इस तरीके से उन्होंने इस खास बात को बहुत ही नॉर्मल करके बताया। लेकिन इन दोनों की पिक्चर्स और इनकी केमिस्ट्री बहुत कुछ कह जाती है। film इंडस्ट्री में कई बार लोग अपने रिलेशनशिप पर खुलकर बात नहीं करते हैं क्योंकि उनके काम से फोकस हटकर उनके रिलेशनशिप पर आ जाता है, इसीलिए एक्टर्स ज़्यादा करके अपनी पर्सनल लाइफ की चीज़ें छिपाया करते हैं। जहां सुजैन मूव ऑन हो चुकी है, वहीं रितिक रोशन का नाम कंगना रनौत के साथ तो जुड़ा था, लेकिन अब रितिक रोशन किसके साथ है ये क्लियर नहीं है।